भारत अंतरिक्ष में तिहास रचनी के लिए आगे बढ़ता जा रहा है। चंद्रियान 2 ने चंद्रमा की पांचवी और आखिरी परिक्रमा को बिना रुकावट के पूरा कर लिया है। लेंडर विक्रम को अंतरिक्ष यान से अलग कर दिया गया है। इसरो के मताविक विक्रम सोमवार को चंद्रियान 2 से अलग हो गया और चंद्रमा पर उतरने के लिए आगे बढ़ गया है। अब तक मिशन के सभी मापदंड सही पाए गये हैं। इसरो ने बताया कि रविवाज शाम 6 बचकर 21 मिनिट पर चंद्रियान 2 ने पांचवी परिक्रमा पूरी कर ली। इस जरान उसने यान में लगाए गये प्रोपल्शन सिस्टम का उप्योग किया। इस प्रक्रिया में कुल 52 सेकेंड लगे। इस समय चंद्रियान 2 चंद्रमा के 119 गुणा 127 के परिक्रमा पथ पर आचुका है। अब अगला चरण लेंडर विक्रम का यान से अलग होना है। जो सुमवार को दोपहर 12 बचकर 45 मिनिट से 1 बचकर 45 मिनिट के बीच पूरा किया जाएगा। इसरो के मताबिक लेंडर विक्रम सुमवार व मंगलवार को दो बार परिक्रमा पथ पर अपनी जगह बतलेगा। इसरो चेयर्मेन के सीवन के अनुसार इसके बाद वो चंद्रमा पर उतरने के लिए बढ़ चलेगा। उसके साथ सितंबर को चंद्रमा के दक्षिनी धूप सौफ्ट लेंडिंग प्रक्रिया से पहुचाया जाना है। ये बहुत रोमान्चिक लेकिन तनाव भरा समय होगा। भारत ने आज तक ऐसा काम नहीं किया है। 22 जुलाई को भारत की धर्ती से छोड़े गए चंद्रियान दू ने 20 अगस्त को चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किया था। भारत इतिहास रचने जा रहा है। साथ सेतंबर की रात एक बच कर 30 मिनट पर विक्रम और इसकी भीतर मौजूद रोवर प्रग्जान चंद्रमा की सतह पर उत्रेगा। इस प्रक्रिया में करीब 60 मिनट लगेंगे। और ये प्रक्रिया डाई और ये प्रक्रिया दो घंटे 30 मिनट में पूरी होगी। लेंडिंग के बाद सुभा साड़े पांच बजे से साड़े छे बजे की बीच विक्रम से निकल कर प्रज्यान चंद्रमा की सतह पर चलेगा और विभिन प्रयू करेगा